Ma bap ke upkar का बदला तो एक जन्म तो क्या सात जन्म लेने के बाद में भी अपन नहीं चुका सकते हैं। और तभी जा कर के मैंने ये कविता जो है कहीं से सुनी है, मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। मैं उस कवि को सत सत नमन करता हूँ जिसने इतने सुंदर भावों में ये कविता पिरोई है। राम राम भजने से प्रभु राम मिलते हैं, राधे राधे रटने से घनश्याम मिलते हैं। गोकुल मथुरा वृंदावन में कान्हा मिल जाए, गोकुल मथुरा वृंदावन में कान्हा मिल जाए, पर Ma bap ke charano me चारों धाम मिलते हैं, पर Ma bap ke charano me चारों धाम मिलते हैं। और अगला अंतरा, मानवीय जीवन है, इसके अंदर कुछ जब उपलब्धियां हमको हासिल हो जाती है तो शायद हम अपने पुराने रिश्तों को भी भूल जाते हैं और उसी के लिए ये पंक्तियां हाजिर हैं। नई चाह में रिश्ते पुराने तोड़ मत देना, नई चाह में रिश्ते पुराने तोड़ मत देना, तरक्की खूब करना पर किसी को छोड़ मत देना। बुढ़ापे में पड़े उनको जरूरत जब सहारे की, बुढ़ापे में पड़े जब उनको जरूरत सहारे की, कभी Ma bap को तुम बेसहारा छोड़ मत देना। अगला अंतरा है, जीवन के अंदर अपन बच्चों के लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन बच्चों के लिए क्या करना चाहिए, बस इसी को लेकर के चार पंक्तियां हैं। भले चूड़ी भले पायल भले ना हार देना तुम, भले चूड़ी भले पायल भले ना हार देना तुम, जन्मदिन पर मत कीमती उपहार देना तुम, भले बंगला भले पैसा भले ना कार दे पाओ, भले बंगला भले पैसा भले ना कार दे पाओ, मगर बच्चों को जीवन में भले संस्कार देना तुम, मगर बच्चों को जीवन में भले संस्कार देना तुम। अगला अंतरा है, जीवन के अंदर अनाज का अपने आप में बहुत बड़ा महत्व है। किसान कितनी मेहनत से उस अनाज को पैदा करता है और उसकी क्या कीमत है, इसी को लेकर के दो पंक्तियां हैं। अमीरों की किताबों में फसाना तक नहीं मिलता, अमीरों की किताबों में फसाना तक नहीं मिलता, सिवा फुटपाथ के कोई ठिकाना तक नहीं मिलता। कि भरी थाली में तुम पकवान जूठे छोड़ आते हो, कि भरी थाली में तुम पकवान जूठे छोड़ आते हो। कई लोगों को तो भरपेट खाना तक नहीं मिलता, कई लोगों को तो भरपेट खाना तक नहीं मिलता। अगला अंतरा है। इस अंतिम अंतरे के साथ मैं कविता को समाप्त करना चाहूँगा। फिर एक बार माँ बाप की ओर लेके चलता हूँ। अपने खून पसीने से जीवन के सब सुख देते, अपने खून पसीने से जीवन के सब सुख देते, हर मुश्किल अपने जीवन की आशा वो कर देते। पर मुश्किल में जब वो आए हम अपना फर्ज निभाएं, पर मुश्किल में जब वो आए हम अपना फर्ज निभाएं। थोड़ी खुशी उनको भी दें जो जीवन खुशियों से भरते, थोड़ी खुशी उनको भी दें जो जीवन खुशियों से भरते। जय राम जी की।